अमास के इसराइल पर हमला करने के बाद इसराइल ने गाजा पर चड़ाई कर दी थी जिससे आग बबूला हुए यमन के हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में ऐसा तांडव मचाया कि इस रूट से होने वाला वैश्विक व्यापार ठप तो पड़ा ही साथ ही हूतियों न ने हूति पर लगाम लगाने के लिए करीब दस देशों के साथ मिलकर ऑपरेशन प्रॉस्परिटी गार्जिन शुरू किया लेकिन थोड़े वक्त में ही उसकी भी हवा निकल गई और उसके बाद अमेरिका और ब्रिटेन ने साथ मिलकर कई बार हूति के हथियार डीपो पर हमला करके उसे कमजोर करने की कोशिश की लेकिन उससे हूति और भीज ज्यादा आकरामक होकर लाल सागर से आगे हिंद महा सागर समेत अरब सागर तक अपनी लंबी दूरी की मिसाईलों से हमला करने लगा उसके इन हमलों से लाल सागर से गुजरने वाले व्यावसाइक जह तर हूती के पांच अंडरग्राउंड हतियार डीपो पर एक बहुत बड़ी एर स्ट्राइक की अमेरिका ने ये हमला अपने B2 स्टेल्थ बॉम्बर से किया अमेरिका ने ये हमला ब्रिटेन के साथ मिलकर किया था हूती पर नकेल कसने के लिए बाइडन को अपना सबसे ताकतवर हतियार उतारना पड़ा लेकिन ऐसा लगता है कि अमेरिका की ये कोशिश भी बेकार हो गई है क्योंकि हूती ने शुकरवार यानी 18 अक्टूबर 2024 को अरब सागर से गोजर रहे मेगालो पोलिस जहाज पर ड्र लेडियर जनरल याया सारी ने इस हमले की पुष्टी करते हुए कहा कि इस जहाज को कब्जे वाले फिलिस्तीन के बंदर गाहों में प्रवेश पर लगे हूती के प्रतिबंद का उल्लंगहन करने के लिए निशाना बनाया गया अफदती ल्कोजाती ल्मसलحत ल्यमनी तु बियाओन ल्लाह तावाला अमलियत इस्तेदाफ लिसफीनत मेगल अबुलस फिल बहर लारबी वदलिक बदादी मिन ताइरात ल्मसेयरा वगद हक्गती ल्मलियत अहदाफ़ अधाफ़ बनजाह बफदल ल्लाह वनुदती ल लाहिल जवील मुसेयर फिल गुवातिलमसलحत ल्यमनीया लैसीजी से मिले डेटा के अनुसार माल्टा के ज्छंडे वाला कंटेनर जहाज मेगालो पॉलिस अभी ओमान के सललाला बंदरगाह की तरफ बढ़ रहा है इस जहाज पर हमले के साथ ही हूती के मुख्या अब्द प्रतिरोध मूर्चाद ध्वस्त हो जाएगा या उसके लड़ाके हतोच साहित हो जाएंगे तो वे भ्रम में हैं सयदल हूती ने आगे कहा कि हमास एक अंदोलन जो अपनी स्थापना के बाद से ही द्रण और समर्पित रहा है अपने संस्थापक और कई प्रमुख निताओं की शहादत के बावजूद डग मगाया नहीं है अब्दुल मलिक अलहूती ने कहा कि हमास कभी भी प्रतिरोध का जंडा नहीं छोड़ेगा युद का मैदान नहीं छोड़ेगा या आत्म समर्पण नहीं करेगा आपको बता दे कि लाल सागर में हूती के हमलों से पूरी दुनिया की शिपिंग इंडस्री चर मरा गई है एक अनुमान के मताबिक इस रूट पर एक साल में करीब एक ट्रिलियन डॉलर का सामान होकर गुजरता है लेकिन 7 अक्टूबर 2023 को हमास के गाजा पर हमले के बाद से ही ये रूट पूरी तरह से ठप पड़ गया है हूती का दावा है कि उसने गाजा युद शुरू होने के बाद से अभी तक 100 से ज्यादा मालवाख जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है जबकि एक जहाज अभी भी हूती की कैद में है इसके अलावा हूती के हमलों में दो जहाज लाल सागर में समा चुके है